बीच हम कुछ तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं दरसल ये ताज़ा तस्वीरे हैं नासिक से जो 350 से ज्यादा मज़दूर भोपाल अपने शहर लोटे हैं जो मजदूर तो किस तरीके से वो लोटे उसके बाद की एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं ये देखें रेलवे स एक्स्प्रिस ने कुछ दिर पहले भी इस कबर को दिखाया था जहां पर इन मज़ूरों को लाने को लेकर के जो प्रिश्यासन ने तयारी की थी उसमें पहले इनका स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था तो सबसे पहले इन तस्वीरों को स्वराज एक्स्प्रिस दिखा रहा है एक्सिक से 25 से ज्यादा मज़ूर अपने घर यानि अपने शेहर हुपाल लोट आए हैं ये रेलवे स्टेशन की कुछ तस्वीरे हैं और आप तस्वीरों में देखिए मज़ूरों के साथ में उनकी कुछ बच्चे भी हैं यानि इन 350 से ज्यादा मज़ूरों को जब लेकर क आया जा रहा था तो सोशल डिस्टंसिंग का पालन इसमें कराया गया उनसे और जब जैसी ही वो रेलवे सेशन पर पहुंचे उसके बाद भी जो डिस्टंस का खयाल रखना है वो वहाँ पर भी उन्होंने रखा और जैसा कि हमने आपको खबर में इससे पहले भी बताया थ लिए जब बताया गया था तो ट्रेनों में बिठाया जाने से पहले उनकी स्ट्रीनिंग हुई थी जिसमें यह चेक किया गया था कि इनमें से किसी को लक्षण तो नहीं है और जैसा कि गाइडलाइन के मताबिक या फिर जो कानून है उसके मताबिक जो भी लक्षण अगर क उन्हें ही ट्रेन में बिचाया गया था और आपको बता दें के रेलवे स्टेशन पर भी एक बार फिर से इनकी स्क्रीनिंग होगी यानिके टेस्ट होगा ज्यादा ज्यादा ज्यानिकारी के साथ संजे डूंगर देवे हमाई सथ लाइब जुड़ गए हैं संजे जैसे कि 350 से ज्यादा मज़ूर गोपाल लौट आए हैं किन गाइडलाइन का ध्यान में रखते हुए इन मज़ूरों को यहां पहुचाया गया है और क्या यहां पहु आज कोपाल पहुचे हैं पुशा इसमें कच्ची जो देखने लायक है कि सरकार की जो यह उना रही या केलिया जाए जिस सरकार से मज़ूरों को लाया गया एच तो इनको फिलकुर दूरी का ध्यान रखा गया और इनको उसी इस्वादा से लाया गया लेकिन मज़ूरों की यहां पे आरोप लगाते हैं कि अगर हम लोग जब आबार पास पैसा नहीं है तो हम कैसे आ सकते हैं यह देखने वाली बात हैं सरकार ने कहीं न कहीं हम लोगों को यहां फ्री लाना था लेकिन सरकार ने हमारी वो दूरी नहीं दी और हमसे पैसा लेकर यहा लाया गया बु पुझर राइदानी ने सबसे अच्छी वेवस्ता यही की कि जब ये सारे पाट बजे यहां पहुँचे हैं इनको दाश्टे पानी के साथ अभीकारियों ने इनके लिए वेवस्ता की थी और इनका स्कैनिंग करके इनको अपने अपने जिले के लिए यहां से एसी बसों के द चैनल देखते को मिली कि उनने अपनी जो दूरी का एक एहसास हुआ कि अरिकार जो मजदूर जो आये थी वो कहीं ना कहीं एक अपने मन में भी कसक लेकर बेटे हुए थे कि या जो उन्हें यहां पर सुधाय मिलनी थी उसमें उन्हें कमी दिखी और यहां लाकर उन्हें एसा लगा कि कहीं हम लाकर कहीं अपनी जो जो जी रोटी जो बसों से वहां कर रहे थे उसके बाद यहां आए हैं और आगे तरदेश में भी क्या उनको रोजी रोटी मिलेगी या नहीं कई मजदूर अपने चोड़े चोड़े बच्चों को लेकर यहाँ पहुचे हैं और उनका यही कहिदा है कि सरकार ने सुविधाय जो दी थी उसमे बहुत कमी देखते को मिल रही है कही नहीं और अधी पाशाय थी जो उन्हें नहीं मिल पाई जी बुश्राव चले सुझे बहुत शुक्रिया थमाँ जानकारी के लिए तो तीन सु पच्चास से ज्यादा मजदूर हैं जो अपने शेहर भोपाल लोट करके आ गए हैं बहुत साही साबधानियां बरती गए जिसके बादी मजदूरों को लेके आया गया है सोशल डिस्ट्रिंसिंग का भी खयाल रखा गया लेकिन कहीं न कहीं मजदूरों में इस बात का मलाल है क्योंकि वो रोज कमाने और रोज खाने वाले लोग हैं ऐसे में उनके लिए अब भी रोजी रोटी का संकट बना हुआ है जो बड़ा सवाल है यहाँ पर रुखें छोट से ब्रेक के लिए